जब आपके चैनल को, जब आपके वीडियो को YouTube promote करता है तो आपको उसी टाइम पे ध्यान देना है कि मेरे एवरेज व्यूज दस बीस पचास आ रहे थे और इस वीडियो पे पाँच सौ हज़ार आ गए, मतलब कि ये वीडियो चल गई, मतलब कि ये वीडियो वायरल हो गई। YouTube की गलती नहीं है, YouTube तो आपके वीडियो को प्रमोट करता ही है, लेकिन आप उस पॉइंट को नहीं पकड़ पाते हैं कि YouTube जब आपकी वीडियो को प्रमोट कर रहा है, जब आपके नॉर्मल व्यूज से दस बीस पचास व्यूज से पाँच सौ हज़ार व्यूज किसी वीडियो पर आ रहे हैं तो उस टाइम पर आपको क्या करना होता है। तो इस वीडियो में आपको वही मैंने समझाने की कोशिश की है कि उसी टाइम पे आपको मौके पे छक्का मारना होता है। दोस्तों, जो लोग भी YouTube पे चैनल बनाने के बाद मात्र तीन महीने अगर अच्छे से काम कर लेते हैं तो उनका चैनल YouTube कहीं ना कहीं जरूर प्रमोट करता है। और इस बात का मैं लाइव प्रूफ इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा और ये भी बताऊंगा कि जब आपका चैनल YouTube promote करता है उसी टाइम पे आपको कुछ ऐसी चीजें करने की जरूरत होती है जहां से आपका चैनल बूस्ट हो जाता है। लेकिन काफ़ी लोग गलतियां क्या करते हैं कि वो चैनल बना लेते हैं, काम करते जाते हैं, काम करते जाते हैं और कहीं ना कहीं उनकी एक वीडियो YouTube वायरल कर देता है, मतलब कि उस एक वीडियो पे व्यूज ज़्यादा आ जाते हैं। और वो इसीलिए होता है ताकि आपका चैनल ग्रो हो सके। लेकिन उस टाइम पे एक यूट्यूबर को जो काम करना चाहिए वो काम वो नहीं कर पाता है, जिसके कारण फिर से उसके व्यूज डाउन हो जाते हैं। आप में से काफ़ी सारे ऐसे लोग होंगे जिनके चैनल पे आप कुछ दिनों वीडियो अपलोड करने के बाद वीडियो वायरल भी हुई होगी, लेकिन अभी वो वीडियो अपलोड कर रहे होंगे तो फिर जो है व्यूज़ पचास सौ ऐसे जो है आ रहे होंगे और इस चीज़ से आप जो है रिलेट जरूर कर पा रहे होंगे। इस बात का लाइव प्रूफ भी इस वीडियो में दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। अब चलिए मैं लाइव प्रूफ दिखाता हूं, क्योंकि बिना प्रूफ के मैं कोई भी वीडियो नहीं बनाता। पहले मैं लाइव प्रूफ दिखाता हूं, उसके बाद ही जो है वीडियो को स्टार्ट करता हूं। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जो है YouTube app को ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद यहाँ पे मैं सर्च में आपको दिखाता हूँ कि कितने सारे चैनल्स मैं रोज चेक करता हूँ। सोच लीजिए कितने सारे सब्सक्राइबर हैं हमारे, जिनका चैनल आप देख सकते हैं कितना सारा चैनल जो है मैं रोज चेक करता हूँ। आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको सौ डेढ़ सौ चैनल जो है रोज चेक किए हुए यहाँ पे मिलेंगे। अब मैं इसमें से किसी भी कुछ चैनल्स को यहाँ पे चुन लेता हूँ और ओपन कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं शिल्पा स्टोरी ये चैनल है, इसको मैंने ओपन कर दिया। यहाँ पे देख सकते हैं कि चार सौ छियासठ सब्सक्राइबर और पैंतालीस वीडियो इन्होंने अपलोड किया है और मात्र पैंतालीस वीडियो में आप देखेंगे कि अभी ये वीडियो अपलोड कर रही हैं तो एक घंटे में इकहत्तर व्यू, पचपन व्यू, चार सौ व्यू, एक पॉइंट छह व्यू ऐसे जो है जा रहे हैं। लेकिन इनके वीडियो को YouTube ने वायरल किया है। कब किया है? दो वीक पहले जो है इनके वीडियो को YouTube ने वायरल किया है, मतलब कि इक्कीस हज़ार व्यूज़ YouTube ने भेजे हैं। अब मैं आपको और भी चैनल्स दिखाता हूँ, दो तीन एग्जांपल दे देता हूँ ताकि आपको ये ना लगे कि वीडियो में मैं ऐसे ही बता रहा हूँ, कुछ चीज़ें फेक हैं, क्योंकि इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, जो इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूँ वो आपको किसी भी YouTube channel पे नहीं मिलेगा।
अब मैं मान लीजिए दूसरा चैनल यहाँ पे चुन लेता हूँ, कोई भी चैनल यहाँ पे मैं जो है उठाऊंगा तो आपको वही चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेंगी। चलिए हम यहाँ पे ये इस चैनल को उठा लेते हैं। इस चैनल को हमने उठाया, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सौ दो सब्सक्राइबर, एक सौ चौबीस वीडियो इन्होंने अपलोड किया है। अभी इनके views किस तरीके से जा रहे हैं, इक्यावन, बत्तीस, अड़तालीस, बत्तीस, इस तरीके से views जा रहे हैं। पॉपुलर में जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन सौ बारह views. मतलब कि हर चैनल, जो भी चैनल यहाँ पे मैं चुनूंगा उस चैनल में आप देखेंगे कि कहीं ना कहीं YouTube जो है आपके वीडियो को वायरल करता है, बूस्ट जरूर करता है, लेकिन उस चीज़ को लोग समझ नहीं पाते हैं। मान लीजिए बहुत बार क्या होता है कि हम वीडियो अपलोड किए जा रहे हैं अपलोड किए जा रहे हैं, हमारे वीडियो पे दस, बीस, पचास views आ रहे हैं और उसी में क्या होती है कि कोई वीडियो पे एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार views जो है चले जाते हैं। तो क्यों जाते हैं? YouTube आपके वीडियो को प्रमोट करता है। अब उस वीडियो के थ्रू आपको अपने चैनल को कैसे ग्रो करना होता है, यही चीज़ बहुत लोगों को पता नहीं होती है, जिसके कारण उनका चैनल आगे चल के ग्रो नहीं हो पाता है, फिर से नॉर्मल views आना शुरू हो जाते हैं। ये चीज़ें आपने देख ली। अब मैं आपको बताता हूँ कि कौन सी वो चीज़ है जो आपको करनी चाहिए। जैसे ही आपको लगता है कि मेरे वीडियोस पे पचास सौ views रेगुलर जा रहे हैं और किसी वीडियो पे एक हज़ार दो हज़ार views चले गए, तो उस टाइम पे आपको क्या करना है, चलिए मैं आपको एग्जांपल के साथ बताता हूँ। मान लीजिए कि ये चैनल है, ठीक है, शिल्पा स्टोरी। अब इस चैनल को मैंने ओपन किया तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इन्होंने जो वीडियोस अपलोड की हैं, अभी इनके वीडियो पे जैसा मैंने बताया इक्यावन इकहत्तर जो है views जा रहे हैं, लेकिन पॉपुलर में इनकी जो वीडियो वायरल हुई है, ठीक है, तो इसी टाइप की वीडियो जो है वापस से बनानी होती है चैनल पे। मतलब ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि जो वीडियो आपकी वायरल हो रही है वही वीडियो आप बनाइए, उसमें करना क्या होता है कि उसी से रिलेटेड वीडियो पहले बनाना होता है। लेकिन वीडियो बनाने के बाद आपको क्या करना चाहिए वो चीज़ें भी यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। मान लीजिए कि यहाँ पे जो है आ, मैं अपना क्रिएटर स्टूडियो ओपन कर लेता हूँ। क्रिएटर स्टूडियो मैंने ओपन किया। अब यहाँ पे आपको काफ़ी सारी वीडियोस देख रहे होंगे, जैसे एक दिन पहले मैंने अपलोड किया बारह हज़ार, तीन दिन पहले इक्कीस हज़ार, ग्यारह हज़ार, अट्ठाईस हज़ार, छियालीस हज़ार। अब मान लीजिए कि मैं जो है रेगुलर वीडियो अपलोड कर रहा हूँ और मेरे चैनल पे आ, जो है दस हज़ार रेगुलर views जा रहे हैं, ठीक है। अब मान लीजिए कि मेरी कोई वीडियो वायरल हो गई, जैसे मुझे लगता है कि इस वीडियो को वायरल कर दिया YouTube ने, मतलब इस पर छियालीस हज़ार व्यू चलेगा, तो छियालीस हज़ार एवरेज views से ज़्यादा हो गया। तो हमें क्या करना होता है कि उसके बाद इसी से रिलेटेड टॉपिक, जैसे यहाँ पे मैंने बनाया है YouTube का एक और नया बड़ा अपडेट, अब YouTube खुद आपकी वीडियो प्रमोट करेगा, ये मैंने जो है सो मान लीजिए वीडियो बनाया है। अब इसमें करना क्या है, मान लीजिए कि आप रेगुलर वीडियो अपलोड करते जा रहे हैं करते जा रहे हैं, आपके वीडियो पे पचास सौ पचास सौ views आ रहे हैं और कोई वीडियो पे आपके पाँच सौ या हज़ार views चला गया, तो वो आपके चैनल का एक तरीके से वायरल वीडियो हो गया, एक तरीके से उस वीडियो को YouTube promote कर रहा है। अब उसके बाद क्या करना है वो यहाँ पे आप ध्यान से सुनिए। मान लीजिए वो वीडियो पे आपको लगता है कि YouTube ने प्रमोट किया, अब उसकी उस वीडियो को यहाँ पे एडिट पे क्लिक करके एडिट यहाँ पे इस तरीके से करना है। जैसे एडिट पे क्लिक करेंगे, अब आपको ये देखना है कि इस वीडियो में मैंने क्या टाइटल डाला हुआ है। जो भी टाइटल आपने डाला हुआ है वही सेम टाइटल आपको डालना है, थोड़ा सा चेंज करके।
ये नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ से आप कॉपी करें और डायरेक्ट अपने नए वीडियो में पेस्ट कर दें, जी नहीं, बिल्कुल ये नहीं करना है। आपको इसी से रिलेटेड जो है सो टाइटल जरूर डालना है, सेम टू सेम। उसके बाद यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं, कुछ पॉइंट्स हैं जो कीवर्ड्स आपने उस वीडियो में इस्तेमाल किया है, जो वीडियो आपकी वायरल हुई है, उस कीवर्ड को आपको यहाँ से उठाना है और अपने नए वीडियो में आपको पेस्ट कर देना है। लेकिन इसमें कुछ और कीवर्ड्स भी आपको साथ में जरूर ऐड करने हैं, सेम टू सेम बिल्कुल भी नहीं डालना, थोड़े मोड़े चेंजेस जरूर होने चाहिए। उसके बाद थर्ड चीज यहाँ पे टैग्स में आना है और जो टैग्स आपने उस वीडियो में इस्तेमाल किया था, जो वीडियो आपकी वायरल गई है, उसी टैग्स को कॉपी करके एक एक करके आपको जो है नए वीडियो में भी डालना है। अब इससे होगा क्या, सबसे पहले ध्यान से सुनिए, जो वीडियो आपकी वायरल हुई वो लोगों तक उसकी इंप्रेशन गई। अब जैसे ही आप आपकी उस वीडियो को YouTube ने प्रमोट किया, आपकी उस वीडियो को YouTube ने लोगों तक भेजा, अब आप जैसे ही उसी तरीके का टाइटल, उसी तरीके का डिस्क्रिप्शन, उसी तरीके का टैग अपनी नई वीडियो में डालेंगे, YouTube same उसी एल्गोरिथम से और लोगों तक आपकी वो भी वीडियो भेजेगा। और यही हो रहा है इस चैनल में। इस चैनल में देखिए क्या हुआ है, इस चैनल में दो वीक पहले जो वीडियो अपलोड की गई है उसी से रिलेटेड यहाँ पे लेटेस्ट वीडियो में भी टाइटल डाला जा रहा है। और लेटेस्ट वीडियो में टाइटल डालने का यहाँ पे नतीजा देखिए कि इनके वीडियो पे पाँच दिन पहले एक हज़ार व्यूज, चार हज़ार व्यूज, छः छः दिन पहले एक हज़ार व्यूज, छः हज़ार व्यूज, इस तरीके से जो है व्यूज जाना शुरू हो गए। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आज आपने वीडियो अपलोड किया और आज ही से आपकी वीडियो वायरल होना शुरू हो गई। आपके वीडियो, आपके चैनल पे एक कुछ वीडियोज होनी चाहिए, जैसे पचास सौ आपने वीडियो अपलोड किया, उन वीडियोज में से जो वीडियो आपकी वायरल हुई उस वीडियो के साथ आपको ये काम करना है। और ये आप जैसे ही करेंगे तो YouTube का एल्गोरिथम उसी टैग को, उसी डिस्क्रिप्शन को, उसी टाइटल को पकड़ेगा और आपकी और भी वीडियोस वायरल होना शुरू हो जाएंगी। जैसे मान लीजिए कि इनकी एक वीडियो यहाँ पे चलना शुरू हुई दो वीक पहले, अब इसी वीडियो के पीछे पीछे वो भी वीडियो जो है सो प्रमोट होंगी। जैसे कि इस वीडियो को मैंने ओपन किया तो इस वीडियो के नीचे आप देख रहे हैं कि इनकी ये वीडियो भी आ रही है। क्यों आ रही है? क्योंकि इन्होंने सेम उसी तरीके से इसका टाइटल, उसी तरीके से इसका डिस्क्रिप्शन डाला है, इसीलिए इनकी वीडियो के नीचे इन्हीं की वीडियो आ रही है। आप लोग क्या करते हैं, या आप लोग एक वीडियो YouTube प्रमोट करेगा उसके बाद आप उस तरीके की वीडियो ही नहीं बनाएंगे, आप कुछ और ही वीडियो बना लेंगे, तो आपका वीडियो टू वीडियो प्रमोशन होता ही नहीं है, वीडियो आपकी आगे की प्रमोट होती ही नहीं है। अब जैसे कि आप ध्यान से देखिए, इनकी एक वीडियो मैंने ओपन की, इनकी एक वीडियो के नीचे इनकी दूसरी वीडियो सेम टू सेम आ रही है। आप अपने वीडियो को ओपन करेंगे तो आपके वीडियो के नीचे किसी और की वीडियो आएगी, किसी और चैनल का वीडियो दिखाया जाएगा। तो उससे क्या हो रहा है कि दूसरों का वीडियो प्रमोट हो रहा है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इन्हीं की वीडियो नीचे में आ रही है। अभी इस वीडियो को खोलूंगा तो इस वीडियो को खोलने के बाद जो है हो सकता है कि किसी और की वीडियो आए। लेकिन ये होता है वीडियो टू वीडियो प्रमोशन। जब आपके चैनल को, जब आपके वीडियो को YouTube प्रमोट करता है तो आपको उसी टाइम पे ध्यान देना है कि मेरे एवरेज व्यूज दस बीस पचास आ रहे थे और इस वीडियो पे पाँच सौ हज़ार आ गए, मतलब कि ये वीडियो चल गई, मतलब कि ये वीडियो वायरल हो गई। अब उसी टाइप का वीडियो आपको तुरंत ही तुरंत बनाना है, मतलब कि सेम टू सेम नहीं बनाना है, लेकिन उसी से रिलेटेड वीडियो बनाना है, उसी तरीके से टाइटल, उसी तरीके से डिस्क्रिप्शन, उसी तरीके से टैग डालना है और आप देखेंगे कि उस वीडियो पे भी रिकमेंडेशन जा रहा है, वो भी वीडियो आपकी प्रमोट हो रही है। और इसी तरीके से क्या होता है कि वीडियो प्रमोट होते जाता है, सब्सक्राइबर बढ़ते जाता है और आपका चैनल धीरे धीरे ग्रो होने लगता है, हज़ारों में लाखों में व्यूज आने लगते हैं। यही YouTube का एल्गोरिथम। अगर आप इस एल्गोरिथम को अच्छे तरीके से समझ जाते हैं, इस वीडियो को ध्यान से समझ जाते हैं, इस वीडियो को जाके दोबारा देखिएगा, अगर एक बार में समझ ना आए तो दोबारा देखिएगा और इस वीडियो को अपने जहन में बैठा लीजिए किस तरीके से आपको YouTube पे काम करना है। YouTube की गलती नहीं है, YouTube तो आपके वीडियो को प्रमोट करता ही है, लेकिन आप उस पॉइंट को नहीं पकड़ पाते हैं कि YouTube जब आपकी वीडियो को प्रमोट कर रहा है, जब आपके नॉर्मल व्यूज़ से दस बीस पचास व्यूज़ से पाँच सौ हज़ार व्यूज़ किसी वीडियो पे आ रहे हैं, तो उस टाइम पे आपको क्या करना होता है। तो इस वीडियो में आपको वही मैंने समझाने की कोशिश की है कि उसी टाइम पे आपको मौके पे छक्का मारना होता है। कहा जाता है ना कि मौके पे छक्का मारिए तो आपका जो है सो ग्रोथ हो जाएगा। तो उसी टाइम पे आपको कुछ ऐसी चीज़ें करनी होती हैं जिस टाइम पे आपका ऑटोमेटिक वीडियो जो है प्रमोट होना शुरू हो जाता है। तो I hope दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई होगी, वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से जरूर दबाइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।